हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल mauryakirasoi vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे छोले। तो मैंने चने को रात भर के लिए भिगा के रख दिया था और मैंने एक कॉफ़ी वाला कप होता ना, उससे एक कप चना लिया हुआ था। तो अब इसको हम कुकर में डाल देंगे और कुकर में इसको डालने के बाद हम तीन कप पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने ये कॉफ़ी वाले जो आता है कप ना, उससे लिया था चना। तो हम तीन कप पानी ऐड कर देंगे कुकर में और आधा चम्मच नमक डाल देंगे और हम कुकर को बंद करके गैस पे रख देंगे मीडियम फ्लेम करके और पाँच सीटी हम लगाएंगे इसको मीडियम फ्लेम पे। और अपने मसाले की हम तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने लिया है बारह से पंद्रह लहसुन कलियाँ, छोटे-छोटे लहसुन, और एक इंच लगभग अदरक है और मिर्च अपने स्वाद के अनुसार लीजिएगा जितना आपको तीखा पसंद हो। और हम लिए हैं दो प्याज बड़ी और दो टमाटर मैंने काट के रख लिया हुआ मीडियम साइज़ का। अब हम प्याज को भी कट कर लेंगे। तो देखिए ऐसे कट कर लीजिएगा, बहुत छोटा मत करिएगा क्योंकि हमें पीसना है तो ये आसानी से पिस जाएगा, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आराम से आप ऐसे बड़े-बड़े पीस काट लीजिए। और हमारी इधर गैस की सीटी बोल रही ना, तो ये भाप आ रही है। तो देखिए हम ऐसे काट लिए हैं, आप लोग भी ऐसे काट लीजिए। तो देखिए हमने कट कर लिया हुआ और हमने ये दो मीडियम टमाटर जो कट किया हुआ था वो है। लाल टमाटर लीजिएगा, हरा वाला मत लीजिएगा टमाटर। अब चलिए हम सबको पीस लेते हैं अपना। तो हमने लहसुन मिर्च और सबको मैं पीस लूँगी मिक्स करके। अगर प्याज एक बार में नहीं आता ना तो आप तो आप थोड़ा थोड़ा करके पीसिएगा। पहले जब हम चलाएंगे मिक्सी को तो थोड़ा एक बार चलाएंगे, फिर एक बार बंद करेंगे, ऐसे चलाएंगे तो हमारा थोड़ा कम हो जाएगा। फिर इसमें हम सारे प्याज को डाल के पीस लेंगे। देखिए हमने सारे पीस लिया। अब हम टमाटर को पीस लेंगे। तो मैं टमाटर पीस लिया। चलिए अपना कुकर अब खोल के देखते हैं। तो चलिए हम देखिए मैंने कुकर को खोल दिया है। हमारे चने देखते हैं तो हमारे चने देखिए पक चुके हैं और फटे बिल्कुल भी नहीं हैं और एकदम सॉफ्ट अंदर से हैं। तो देखिए हमने सारे निकाल लिए हैं। अब देखिए एकदम सॉफ्ट है, कहीं से फटा नहीं है, कुछ भी नहीं है और अच्छे से पका हुआ है। तो चलिए हम अपनी कढ़ाई गरम करते हैं। तो हमने कढ़ाई रखेंगे गैस पे और गैस को स्लो करेंगे। और देखिए हमने रख दिया और हम दो बड़े चम्मच तेल डाल के गरम कर लिए हैं। अब इसमें हम तो हम इसमें दो मीडियम तेज़ पत्ते डाल देंगे, दो मीडियम तेज़ पत्ते डाल देंगे और आधे चम्मच हम जीरा डाल देंगे। तो जीरा मैं ऐसे ही डाल रही हूँ, आधा चम्मच ही है। मुझे इतना एक्सपीरियंस हो चुका है क्योंकि मुझे बाईस साल हो गया खाना बनाते हुए। अब हम अपना पेस्ट डालेंगे अदरक मिर्च लहसुन प्याज वाला और इसको अच्छे से भूनेंगे। गैस को स्लो रखेंगे। जब जितना भी मसाला भूनेंगे ना सब में गैस स्लो रहेगा मेरा। तो देखिए इसको तब तक भूनिएगा जब तक ये ऑयल ना छोड़ने लगे। तो किनारे किनारे देखिए ऑयल दिख रहा होगा हल्का हल्का। हम इसको धीमी आंच पे तीन से चार मिनट भूनेंगे अच्छे से।
देखिए, ऐसे चलाते हुए भूनिएगा। और कोई भी दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, कुछ भी पूछना हो आपको जो ना समझ में आए और क्या आप देखना चाहते नई रेसिपी, वो भी मुझे कमेंट करिएगा। तो देखिए हमारे ये भुन चुके हैं प्याज और लहसुन मिर्च अदरक। अब इसमें हम टमाटर प्यूरी ऐड करेंगे और ऐड करने के बाद इसको हम चलाएंगे अच्छे से और इसको हम पाँच मिनट के लिए लगभग गैस को धीमा करके ढक देंगे इसको। तो चलिए हम इसको ढक देते हैं। ढकने से क्या होता है ना, छींटे भी नहीं पड़ते और हमारे जो टमाटर प्यूरी और सारे मसाले अच्छे से पक जाते हैं। तो ये हमें तीन मिनट लगभग हुए हैं, हम खोल के देख लेते हैं। देखिए हमारे टमाटर भी अच्छे से पक गए हैं मसाले के साथ। जो हमने मसाला तो नहीं डाला, मैंने वही जो प्याज वगैरह डाला ना उसी को मैं बोल रही हूँ। तो देखिए अच्छे से पक चुका है साथ में, इसको हम चलाएंगे और गैस को स्लो ही रखना है। और इसमें हम मसाले भी जो जो डालेंगे ना आपको हम दिखाएंगे क्या क्या डालेंगे। वीडियो में आवाज़ बहुत आती होगी तो आप लोग प्लीज़ उसके लिए मुझे माफ़ करिएगा। अब अपना सबसे पहले हम डालेंगे हल्दी पाउडर आधे चम्मच, ये थोड़ा थोड़ा करके मैं दो बार में आधे चम्मच डाली हूँ। देखिए, और मेरे पास कंप्यूटर नहीं है, मैं एडिट कर देती तो आवाज़ ना आती आप लोगों को। और हम इसमें अब डाल देंगे एवरेस्ट का chhola मसाला, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो मैं यही डालती हूँ। हम दो चम्मच डाल देंगे, जो हमारे घर में नॉर्मल चम्मच होते हैं ना उसी से दो चम्मच, तो हम दो चम्मच अपना डाल देंगे। देखिए, और मैंने पानी को गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया, तो आप नॉर्मल पानी भी यूज कर सकते हैं। तो गर्म पानी से थोड़ा से जल्दी बन जाता है, इसीलिए मैं रखी हूँ। बाकी टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, थोड़ा बहुत हो सकता है, लगता है लोगों को, लेकिन मुझे नहीं पता लगता। और हम इसमें अब क्या, तो आधे चम्मच हम धनिया पाउडर डाल देंगे और अच्छे से हम इसको चलाएंगे। धीमी आंच पे ही भूनना है, याद रखिएगा। देखिए इसको हम भून ले रहे हैं अच्छे से धीमी आंच पे ही, थोड़ी देर चलाइएगा। और इसमें हम नमक डाल देंगे, नमक अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा, जितना आपको पसंद हो, कम ज़्यादा अपने हिसाब से। तो हम नमक डाल के थोड़ी देर भूनेंगे, लगभग एक मिनट तक चलाते हुए थोड़ा। तो ये नमक भी अच्छे से भुन जाएगा, साथ में सब में मिक्स हो जाएगा। देखिए ये हमारा तेल अलग हो चुका है और हमारे सारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें हम अपना चना ऐड कर देंगे। तो चलिए हम चने को डाल देते हैं। तो हम ये चने को डाल दे रहे हैं और अच्छे से चलाएंगे। और अच्छे से चलाने के बाद ना इसको ढकना है चार से पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे। तो इससे क्या होता है ना कि चने अच्छे से मसाले को सोख लेता है। तो चलिए अब हम इसको ढक देते हैं चार से पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे। और हम अब देखते हैं हमारा हो चुका है चार से पाँच मिनट। ये देखते हैं अब इसको हम देखिए अच्छे से सब हमारा मिक्स हो चुका है। अब इसको हम थोड़ी देर चलाएंगे। देखिए अब मसाले भी अच्छे से भुन चुके हैं और कलर देखिए, मैंने इसमें कोई लाल मिर्च वगैरह नहीं ऐड की है। अब इसमें हम अपना पानी ऐड कर देंगे। मैंने आधा लीटर पानी लिया हुआ था। तो हम अपना ग्रेवी अपने हिसाब से करिएगा। ये थोड़ा से ठंडा होने पे सूखता भी है पानी, तो इसलिए आप लोग ध्यान दीजिएगा। मुझे चावल के साथ खाना है तो मैं थोड़ा पानी करूँगी और मैं आधा लीटर टोटल डालूँगी। मैंने उतना ही गर्म किया हुआ था। तो हम इसको अब क्या कर ढक देंगे अब। और ढकने के बाद इसको क्या करना आपको ना, ढकने पे इसको पाँच मिनट लगभग गैस को तेज़ करके पकाना है। तो आप इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। तो देखिए हमने इतना पानी किया हुआ, अब इसको हम ढक देंगे। गैस को हम कर देंगे तेज़। और हमारा हो चुका है पाँच मिनट लगभग। अब देखिए हमारे बन गए हैं ना, ग्रेवी मेरी कम हो गई है और हमारा इतना परफेक्ट है क्योंकि अभी और सूख जाएगा ये। देखिए अब इसमें हम धनिया पत्ता ऐड कर देंगे, हरी धनिया। इसमें तो बारिश का सीज़न है तो धनिया नहीं मिलती है, तो ना मिले तो कोई बात नहीं, मत डालिएगा। तो देखिए हमने डाल दिया धनिया के पत्ते और हम इसको चला देंगे। थोड़ा सा धनिया पत्ता मैंने बचा लिया है, इसको मैं डाल दूँगी अभी। तो देखिए हमारा कलर भी अच्छा लग रहा है। मैं लोहे की कढ़ाई में ही सब्ज़ी बनाती हूँ, आपको जिसमें पसंद हो आप उसमें बनाइएगा। देखिए कलर बहुत अच्छा लग रहा है ना, और हमारी ग्रेवी भी परफेक्ट है। अब इसको हम अलग बर्तन में निकालेंगे, क्योंकि जो लोहे की कढ़ाई होती है ना वो फिर उसमें काले पड़ जाते हैं, इसलिए तुरंत निकालना बहुत ज़रूरी है। जब भी आप लोग बनाएं लोहे की कढ़ाई में तो उसको तुरंत पलट लीजिए। हम अपना बचा हुआ धनिया का पत्ती डाल के मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो हमारे छोले देख सकते हैं आप, अच्छे से पक चुका है। अब इसको हम दूसरे बर्तन में निकाल लें, क्योंकि मैंने लोहे की कढ़ाई में बनाया है। लोहे की कढ़ाई में ना काला पड़ जाता है, इसलिए निकालना बहुत ज़रूरी है। तुरंत बनाइए और तुरंत निकाल के रख दीजिए। देखिए हम निकाल के सारे दिखाते हैं आपको। देखिए हमारा chhola एकदम अच्छे से बना हुआ है, मैंने कोई मिर्च नहीं ऐड की है, बहुत अच्छा कलर आया है। तो आप लोग भी ऐसे बनाइएगा। अगर मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।